चलिए बिना समय गवाए आज का काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है indian police हायरार्की। तो पुलिस हायरार्की में सबसे पहले नंबर पे आता है पुलिस कांस्टेबल। पुलिस कांस्टेबल के यूनिफॉर्म पे कोई बैज नहीं होता है, ये आप याद रखेंगे, कोई भी बैज नहीं होता है, प्लेन होता है और शॉर्ट में पीसी भी कहा जाता है। फिर आता है senior police constable. Senior police constable के बारे में याद रखेंगे, इनके बैजेस में आपको देखने को मिलेगा, यहाँ आप देख सकते हैं दो, दो धारी, यानी कि एक और दो, दो धारी आप याद रखेंगे। अलग अलग स्टेट्स में ये वेरी कर सकता है, यानी कहीं पे कि, किसी और कलर का हो सकता है, कहीं पे कुछ, लेकिन धारियां दो होंगी, इससे आपको पता चलेगा कि यह क्या है, सीनियर पुलिस कांस्टेबल। ठीक है, इसके बाद, इसके बाद आता है police head constable. Police head constable यानी कि हवालदार भी इसे आप कह सकते हैं। ठीक है, तो याद रखेंगे कि हवालदार यानी कि यहाँ पर आप हेड कांस्टेबल में याद रखेंगे कि जो इनके यूनिफॉर्म पे तीन धारियां बनी होंगी। ठीक है, तो इससे आप पहचान सकेंगे। इसके बाद आता है असिस्टेंट Sub-Inspector यानी एएसआई। एएसआई में आपको दो चीज़ें ध्यान से रख देखनी है, एक तो जो स्टार होगी वो एक ही होगी, वन स्टार होगी, और साथ ही साथ दो धारी होंगी, यानी कि जो ऊपर वाला जो होगा उसका कलर होगा रेड और नीचे वाले का कलर होगा ब्लू। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है असिस्टेंट Sub-Inspector. अब इनकी जो नियुक्ति होती है ये सामान्यतः किसी पोस्ट के, किसी पोस्ट के ये हेड होते हैं। ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे। ठीक है, किसी चौकी के इस तरह से याद रखेंगे, किसी चौकी के हेड बनाए जा सकते हैं। फिर आता है Sub-Inspector ऑफ पुलिस। इनकी नियुक्ति थाने में भी की जा सकती है, किसी पोस्ट पे भी की जा सकती है, वो लोकेशन वाइज डिसाइड होता है। ठीक है, एरिया वाइज डिसाइड होता है। तो Sub-Inspector ऑफ पुलिस के बारे में याद रखेंगे, इनमें दो स्टार होती है और साथ ही साथ यहाँ भी रेड और ब्लू की जो है दो धारियां आपको देखने को मिलेगी। ये है Sub-Inspector ऑफ पुलिस। फिर आता है इंस्पेक्टर ऑफ पुलिस, ये उनसे एक पद ऊंचा माना जाता है। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा क्या, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा तीन स्टार, तीन स्टार, साथ ही साथ ये जो पट्टी है ये रेड और ब्लू की पट्टी। ठीक है, इसके बाद जो आता है नंबर वो है गेजेटेड ऑफिसर्स का। ठीक है, तो अभी तक जो भी थे वो नॉन गेजेटेड थे। नॉन गेजेटेड और गेजेटेड में आपको बस इतना अंतर याद रखना है, एक तो ग्रुप ए और ग्रुप बी ये गेजेटेड ऑफिसर के अंतर्गत होते हैं। ठीक है, और एक चीज याद रखेंगे कि भारत सरकार के द्वारा, भारत सरकार के प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति महोदय के द्वारा, एक बात याद रखेंगे, राष्ट्रपति महोदय के द्वारा या फिर गवर्नर, गवर्नर गवर्नर साहब के द्वारा जो है वो क्या होता है, इनका इनका गजट में जिक्र होता है, ये बात याद रखिएगा, गजट में इनके नामों का उल्लेख होता है, इसीलिए इन्हें गजटेड ऑफिसर बोला जाता है। फिर आ जाते हैं असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ पुलिस और डिप या फिर इन्हें ही डिप्टी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस यानी डीएसपी भी बोला जाता है। अब एक चीज आप याद रखेंगे, दो चीज है यहाँ है, असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ पुलिस यानी कि एसीपी, ये हो गए एसीपी, और इन्हीं के समतुल्य या फिर इन्हीं का नाम अगर दो जगह पे आप यूज कर सकते हैं, एक है डीएसपी यानी कि डीवाईएसपी। अब आप पूछेंगे कि दोनों नाम क्यों अलग अलग है, तो अगर मेट्रोपॉलिटन सिटी है यानी कि महानगर है, महानगर अगर है कहीं तो महानगर में ऊपर वाला आप याद रखेंगे, जहां भी ऊपर में जो भी लिखा होगा वो समझ लीजिएगा कि वो महानगर में नियुक्त हुए हैं, इसीलिए उन्हें असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ पुलिस बोला जाता है एसीपी। और अन्य जगहों पर, अन्य स्थानों पर डीवाईएसपी यानी कि डीएसपी। तो ये आप याद रखेंगे, ठीक है। इनके अच्छा दो चीज आप याद रखेंगे, डीएसपी ये अगर अगर ये UPSC के थ्रू आते हैं, UPSC के थ्रू आते हैं यानी कि अगर ये आईपीएस होंगे तो यहाँ पर जो तीन स्टार है, ये तीन स्टार तो होगा ही, साथ ही साथ में यहाँ पे आईपीएस भी लिखा होगा, ठीक है। आगे वो वाला भी हम जिक्र करेंगे आपके साथ। अभी के लिए बस आप ये याद रखिए, अगर आप स्टेट पुलिस सर्विस यानी कि state service, state public service commission यानी कि जैसे बिहार के लिए है BPSC, BPSC के थ्रू अगर आप डीएसपी बनते हैं तो आपका जो होगा वो ऐसा बैज होगा। कैसा बैज होगा? ऐसा। यहाँ पर केवल तीन स्टार आपको देखने को मिलेंगे। और अगर आप UPSC के थ्रू बनते हैं डीएसपी तो आपके तीन स्टार के साथ साथ यहाँ पर आईपीएस का भी आपको बैज देखने को मिलेगा, ठीक है। तो वो हम UPSC वाला वो आगे हम लोग एक लाइन से वो भी डिस्कस करने जा रहे हैं। तो अभी के लिए आप क्या सीख लिए? अभी के लिए आप ये बस सीख लिए कि ये स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन के थ्रू अगर अगर आप डीएसपी बनते हैं तो यहाँ पर आप तीन स्टार आपको दी जाएंगी, ठीक है। चलिए, और इन्हें ही क्या बोला जाता है महानगर में? असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ पुलिस यानी एसीपी। तो डीएस डी डीएस डीएसपी हो या फिर एसीपी हो वो एक ही है, ये आप ध्यान में रखेंगे। आगे है additional deputy commissioner of police या फिर इन्हें ही एडिशनल सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस भी बोला जाता है। अब एडिशनल है तो शॉर्ट फॉर्म में एडीएल है, ठीक है, और डिप्टी कमिश्नर ऑफ पुलिस हैं ये, यानी कि डीसीपी हैं। अगर ये महानगर में अगर इनकी नियुक्ति होगी, यानी कि महानगर जैसे दिल्ली, अगर दिल्ली पुलिस में आप अगर देखेंगे तो जिस प्रकार से बिहार पुलिस में एएसपी होंगे, बिहार पुलिस में एएसपी होंगे बिहार पुलिस में, उसी प्रकार से दिल्ली पुलिस में कौन होंगे? दिल्ली पुलिस में एडिशनल डीसीपी होंगे। ये आप याद रखिएगा, ये एग्जाम्पल के तौर पे आपको बताया जा रहा है, ये दिल्ली में, ठीक है। तो यहाँ पर एएसपी यानी कि एडिशनल सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस जो होंगे उनके पास एक अशोक स्तंभ होगा, ठीक है। तो अशोक स्तंभ होगा इनके बैज, अशोक स्तंभ वाला बैज इन्हें दिया जाएगा, ये आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। अब एक चीज आगे और भी हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं, डिप्टी कमिश्नर ऑफ पुलिस यानी कि डीसीपी, महानगर में डीसीपी इन्हें बोला जाता है, और अगर इनकी नियुक्ति अन्य जगहों पर हो तो ये सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस यानी कि एसपी बन जाएंगे। डीसीपी हो या फिर एसपी हो, आपको एक ही चीज याद रखना है। और जो भी एसपी होंगे, अच्छा ये जो एसपी हैं ये क्या हैं, ये प्रमोटेड हैं, ठीक है। अगर इनकी नियुक्ति UPSC के थ्रू होगी तो यहाँ पर भी आईपीएस लिखा होगा, ये आप ध्यान में रखेंगे, ये हर बार आपको ध्यान ध्यान में रखना होगा। अगर इनकी नियुक्ति UPSC के थ्रू हो तो, तो यहाँ पर इन्हें आईपीएस वाला टैग दिया जाएगा। लेकिन यहाँ पर चूंकि हम लोग एक श्रेणी में बात कर रहे हैं, एक सीरीज में हम लोग आ रहे हैं, तो अगर BPSC के थ्रू हो तो आपको इस प्रकार से एक अशोक स्तंभ दिया जाएगा और एक स्टार आपको एसपी के रूप में आपको दिया जाएगा, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं हम लोग डिप्टी कमिश्नर ऑफ पुलिस या फिर एसएसपी, ठीक है। अब एसएसपी में क्या होता है, तो एसएसपी में याद रखेंगे कि एक अशोक स्तंभ और एक स्टार, ये दोनों तो एसपी एसपी के तरह ही हैं, लेकिन चूंकि ये सीनियर हैं, ठीक है। तो अब एक याद अब चीज याद रखेंगे कि एक किसी भी किसी भी जिले में, किसी भी डिस्ट्रिक्ट में एक से अधिक, मोर देन वन जो है वो एसपी हो सकते हैं, ये बात आप याद रखेंगे। जरूरी नहीं है कि एक जिले में केवल एक ही एसपी हो, एक से अधिक एसपी हो सकते हैं, ठीक है। और सीनियर एसपी जो होंगे, जो सीनियर एसपी होंगे उनके बैच में दो स्टार आपको देखने को मिलेगा और साथ ही साथ एक अशोक स्तंभ देखने को मिलेगा, ठीक है। और अगर ये UPSC के थ्रू आएंगे तो यहाँ पर आपको आईपीएस देखने को मिलेगा, ठीक है। आगे हम लोग उस पर भी हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं। अब आते हैं डायरेक्टली, अगर आप UPSC के थ्रू आते हैं तो आपको कहाँ, किस पोजीशन पे आप आएंगे। तो हम लोग अभी तक क्या क्या देखें, एक बार आप रिकॉल कर ले। अभी तक देखें सिर्फ पुलिस कांस्टेबल जिनके पास कोई बैच नहीं था, फिर हेड कांस्टेबल।
इनके पास दो धारी वाला था बैज। इनके बाद हम लोग आए थे sub ASI assistant sub inspector, इनके पास ये ये जो रेड और ब्लू के साथ साथ वन स्टार था। फिर Sub-Inspector में आए थे तो Sub-Inspector में हम लोग क्या देखे थे, डबल स्टार था, ठीक है, और रेड और ब्लू की पट्टी भी थी, ठीक है। और इसके बाद जो आए थे हम लोग वो आए थे डीएसपी पे, डीवाईएसपी। डीएसपी में कोई पट्टी तो कोई नहीं थी, लेकिन स्टार कितने थे, स्टार तीन। तो ये आप ध्यान में रखेंगे, केवल तीन स्टार था और कोई पट्टी नहीं था। यहाँ तक हम लोग समझ चुके हैं। लेकिन अब आप एक चीज याद रखेंगे कि जब आप UPSC के थ्रू आप आते हैं तो वहां पर क्या होती है नियुक्ति आपकी, कहाँ पे होती है, वहां पे नियुक्ति होती है डीएसपी से जस्ट डीएसपी के ही समतुल्य, लेकिन आपको असिस्टेंट बनाया जाता है, ठीक है। पहले आपको असिस्टेंट बनाया जाता है, उसके बाद आपकी जो है वो आगे बढ़ आपको दी जाती है। तो सबसे पहले आप असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस बनाए जाते हैं, ठीक है। यानी कि आपकी जब नियुक्ति होंगी, आप एक साल के लिए आपको क्या बनाया जाएगा ट्रेनिंग में, आईपीएस, आईपीएस या का बैज आप यहाँ देख सकते हैं, और एक स्टार के साथ आपको मिलेगा, ठीक है। ये आप ध्यान में रखेंगे, ये है असिस्टेंट एसपी, ठीक है, ये बात आप याद रखेंगे। ये असिस्टेंट हो या डिप्टी हो, बात एक ही है, लेकिन शुरू में आपको क्या बनाया जाएगा, असिस्टेंट, ठीक है, एक साल, ये आप ध्यान में रखेंगे। अगर आपका एक साल है तो एक स्टार आपको दिया जाएगा, ठीक है। फिर फिर क्या होगी, एक साल के बाद दूसरे साल, दूसरे साल आपको दो स्टार मिलेगी और आपका अभी भी क्या होगा, असिस्टेंट एसपी के ही रूप में आप रहेंगे, ठीक है। इसके बाद फिर दो साल के बाद आपको क्या मिलेगा, दो साल के बाद आप डीएसपी बनाए जाएंगे, यानी तीसरे साल आप डीएसपी बनाए जाएंगे। और तीसरे साल जब आप डीएसपी बनेंगे, ये आप UPSC के थ्रू डीएसपी बन रहे हैं, UPSC के थ्रू आप डीएसपी बन रहे हैं, और यहां पर भी आपको डीएसपी के तरह तीन स्टार तो दिया ही जाएगा, लेकिन साथ ही साथ आईपीएस का टैग लगा होगा, ठीक है। तो आईपीएस का जब टैग लगा होगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये जो है ये किसके थ्रू आए हैं, डीएसपी किसके थ्रू बने हैं, ये UPSC के थ्रू बने हैं, ठीक है। अगर BPSC के थ्रू या फिर अन्य state state public service commission के थ्रू अगर आप बनते तो यहाँ पर आईपीएस आपको नहीं दिखता, ठीक है। तो ये क्या है, असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ पुलिस, ये महानगर में अगर दिल्ली में होंगे तो दिल्ली के असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ पुलिस कहलाएंगे, और अगर अन्य जगहों पर जैसे बिहार हो, यूपी हो, इन जगहों पे हो तो डिप्टी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस कहलाएंगे, ठीक है। फिर आते हैं हम लोग आगे, जब इनकी इसके बाद क्या है, additional deputy commissioner of police, यानी कि ADLDCP महानगर में, और अन्य जगहों पे क्या होंगे, एडिशनल सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, ठीक है। तो एडिशनल सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस यानी कि क्या है, ये एडिशनल सुपरिटेंडेंट है, ठीक है। तो यानी कि ASP है, ये आप याद रखेंगे। ASP हैं तो इनके पास केवल एक स्तंभ होगा। अब याद रखेंगे ये ASP हैं, ये SP नहीं है। ये इसके थ्रू आए हैं अभी, क्योंकि यहां पर IPS लिखा हुआ है तो ये UPSC के थ्रू आए हैं, UPSC के थ्रू आए हैं, और ये एडिशनल है अभी। एडिशनल मतलब अतिरिक्त, ठीक है, अतिरिक्त हैं। अतिरिक्त कहने का अर्थ क्या है कि अगर एक क्षेत्र है वहां पर एक से अधिक अगर एसपी होंगे तो एक से अधिक एसपी होंगे तो वहां पर कोई मेन एसपी जो कि कोऑर्डिनेशन में सबसे मेन भूमिका निभाएंगे और साथ ही साथ अन्य एसपी को भी बनाया जाएगा। तो ये भी ट्रेनिंग फेज के बाद जो बनेंगे ये क्या बनेंगे, एडिशनल एसपी बनेंगे, ठीक है, एडिशनल एसपी बनेंगे। और इनके पास सिर्फ एक स्तंभ होगा और आईपीएस का टैग होगा, ये बात आप ध्यान में रखेंगे, सिर्फ अशोक स्तंभ होगा इनके पास। फिर आते हैं सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस। अब एक एसपी वो भी थे जो डायरेक्ट किसके थ्रू गए थे, वो स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन के थ्रू गए थे, और यहाँ पर ये UPSC के थ्रू आए हैं, तो यहाँ पर इन्हें क्या दिया जाएगा, इन्हें अशोक स्तंभ के साथ साथ एक स्टार तो मिलेगा ही, ये तो वहां भी उन्हें दिया गया है, लेकिन यहाँ पर इन्हें टैग आईपीएस का दिया जाएगा, ठीक है। तो आप ये ध्यान में रखेंगे। फिर इसके बाद आते हैं, इसके बाद senior superintendent of police SSP ये भी बनेंगे, और ये जब सीनियर सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस बनेंगे, एसएसपी बनेंगे, तो इन्हें एक अशोक स्तंभ और दो, बिल्कुल उसी प्रकार से दो स्टार इन्हें भी दिया जाएगा और साथ ही साथ आईपीएस का टैग इन्हें रहेगा, ठीक है। तो आप ये याद रखेंगे। हम लोग यहाँ तक फिर से बात कर लेते हैं एक बार, ठीक है, यहाँ तक हम लोग एक बार फिर से बात कर लेते हैं ताकि और आपका कंफ्यूजन क्लियर हो जाए। तो आपको पता होगा कि डीएसपी तक हम लोग बात कर लिए थे, उसके बाद असिस्टेंस, असिस्टेंट एसपी, ठीक है, असिस्टेंट एसपी, उसके बाद एडिशनल एसपी, एडिशनल एसपी, और उसके बाद एसपी, और उसके बाद एसएसपी, ठीक है। तो यहां पर हम लोग क्या देखते हैं, एसएसपी, एसएसपी के पास डबल स्टार, डबल स्टार के साथ में अशोक स्तंभ, ठीक है। तो अशोक स्तंभ ये याद रखेंगे।
फिर एसपी में क्या देखते हैं, सिंगल स्टार, अशोक स्तंभ, ठीक है, सिंगल स्टार और अशोक स्तंभ। और अगर वो एसपी UPSC के थ्रू आए होंगे तो यहाँ पर UPSC के लिए आईपीएस का टैग होगा इनके पास, ठीक है, तो ये आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे आ जाते हैं। अब जो भी आप देखेंगे, ठीक है, अब आप जो भी देखेंगे वो प्रमोट करके बनेंगे, ठीक है। तो इनकी डायरेक्ट नियुक्ति नहीं होगी, इन्हें प्रमोशन के आधार पे इन्हें आगे दिया जाएगा और इनकी नियुक्ति UPSC के थ्रू होंगी तो ही ये प्रमोट होकर के वहां तक जा पाएंगे। क्यों? क्योंकि अगर आप स्टेट पुलिस के थ्रू आते हैं तो स्टेट पब्लिक सर्विस का सर्विस कमीशन के थ्रू अगर आप आते हैं तो वहां पर आप डीएसपी बनेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा आप एसपी तक बन सकते हैं प्रमोशन के बाद। लेकिन इतने बड़े पोस्ट पे जाने के लिए आपकी जो है वो किसके थ्रू होनी चाहिए, तो UPSC के थ्रू होनी चाहिए नियुक्ति, ठीक है। तो अगर आपकी नियुक्ति UPSC के थ्रू होंगी तो एसएसपी के ऊपर, एसएसपी से भी ज्यादा कौन होते हैं, डीआईजी। एसएसपी के ऊपर कौन होंगे, DIG, deputy inspector general of police. और डीआईजी में भी कुछ ज्यादा बदलाव नहीं देखने को मिलेगा आपको, बस एक स्टार बढ़ जाएगा। डीआईजी में एक स्टार बढ़ जाएगा, यहां पर इन्हें तीन स्टार इन्हें दिया जाएगा। और सबसे सबसे बड़ी बात यह है कि इन्हें तीन स्टार तो दिया ही जाएगा डीआईजी जो होंगे उन्हें, और इन्हें एक पर्सनल गाड़ी दिया जाएगा, पर्सनल गाड़ी दिया जाएगा। और पर्सनल जो गाड़ी इन्हें दिया जाएगा, आप ये बात याद रखेंगे, इनके पर्सनल गाड़ी पर भी क्या होगा, इनके पर्सनल गाड़ी पर एक आपको त्रिभुजाकार त्रिभुजाकार झंडा देखने को मिलेगा, ठीक है। तो डीआईजी में क्या होगा, त्रिभुजाकार झंडा होगा और साथ ही साथ आगे वाला जो जो नंबर प्लेट होगा वहां पर एक स्टार बना होगा, सिंगल स्टार बना होगा। और झंडा कैसा होगा, झंडा त्रिभुजाकार होगा, ये याद रखेंगे। इनका जो झंडा होगा गाड़ी पे वो कैसा होगा, इन्हें पर्सनल गाड़ी भी दिया जाएगा डीआईजी साहब को, साथ ही साथ इन्हें क्या, इनका जो आ, सिर्फ एक स्टार इनमें बढ़ जाएगा। एसएसपी में हम लोग क्या देखे थे, एसएसपी में सीनियर एसपी में हम लोग क्या देखे थे, दो स्टार था। सीनियर एसपी में केवल दो स्टार था, बाकी यही था। अगर वो UPSC के थ्रू आए थे तो आईपीएस का टैग था, एम्बलम था, तो ये तो ठीक है, ठीक है, इन्हें दो ही दिया गया था। लेकिन जब डीआईजी बनेंगे ये तो इन्हें तीन स्टार दिया जाएगा, साथ ही साथ एक स्टार वाला इन्हें गाड़ी भी दिया जाएगा, पर्सनल गाड़ी इन्हें दिया जाएगा, जिस पर नंबर प्लेट के जगह पे आपको नंबर प्लेट के पास में आपको क्या दिख, दिखेगा, वन स्टार दिखेगा, ठीक है। तो डीआईजी साहब का क्या होगा, वन स्टार, और साथ ही साथ जो ये जो फ्लैग होगा इनके गाड़ी पे वो ट्रायंगुलर यानी कि त्रिभुजाकार होगा, ठीक है।
अब अब क्या होगा, अब आगे जो भी पोस्ट आप देखेंगे उनमें क्या होगा, बस स्टार बढ़ेगा, ये आप याद रखेंगे, स्टार बढ़ेगा और झंडा का शेप भी बदल जाएगा। अब ठीक है, तो आगे आ जाते हैं, डीआईजी के बाद आ जाते हैं, डीआईजी के बाद आता है इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस यानी कि आईजी, ठीक है, आईजी यानी कि IGP, inspector general of police, ठीक है। और इन्हें ही महानगर में क्या बोला जाता है, ज्वाइंट कमिश्नर ऑफ पुलिस, और अगर अन्य जगहों पर हो तो इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस यानी कि आईजी बोला जाता है। अब इनका क्या है ना, इनका चेंज हो गया है, इन्हें भी पर्सनल गाड़ी मिलेगा, पर्सनल गाड़ी मिलेगा, और साथ ही साथ इन इनका जो पर्सनल गाड़ी होगा उस पर इस पर जो झंडा होगा वो इस प्रकार का होगा झंडा, आप ये बात याद रखेंगे, इस प्रकार का झंडा होगा, ठीक है, ये ध्यान में रखेंगे। इनका जो झंडा होगा वो गाड़ी पर कैसा होगा, आईजी साहब के गाड़ी पर इस प्रकार का झंडा आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। और इनका जो अब क्या है, इनके इनके जो बैज हैं उनमें क्या देखने को मिलेगा, एक स्टार, आईपीएस का टैग तो था ही, लेकिन एक आपको तलवार, ठीक है, स्वार्ड, और एक आपको डंडा यानी कि स्टिक, ये आपको देखने को मिलेगा। यानी कि इन्हें क्या दिया गया, एक गाड़ी दिया गया, साथ ही साथ इनका झंडा जो है वो पहले तीन वाला शेप में था, अब चार वाला शेप में आ गया है, यानी कि कुछ इस प्रकार का हो गया है, ठीक है। अब आगे इन्हें क्या दिया गया है, इन इन्हें वन स्टार, आईजी साहब को वन स्टार, एक डंडा, एक तलवार और आईपीएस का टैग, ये इन्हें दिया गया है। तो ये आप ध्यान में रखेंगे। फिर इनसे ऊपर प्रमोट होकर के कौन सा आएगा पोस्ट, वो आएगा पोस्ट जिन्हें डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस बोला जाएगा, इन्हें डीजीपी भी कहा जाता है, इन्हें कमिश्नर ऑफ पुलिस भी कहा जाता है। अगर दिल्ली में होंगे, देखिए किसी भी राज्य के या फिर यूनियन टेरिटरी के सबसे हाईएस्ट, किसी राज्य के अंदर पुलिस का जो सबसे हाईएस्ट पोस्ट हुआ है वो क्या है, वो है डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस। यानी कि बिहार बिहार के एक ही होंगे कोई, अगर बिहार के बारे में बात की जाए तो बिहार के एक ही होंगे कोई डीजीपी, ठीक है। तो आपको नाम भी शायद पता होगा, काफी फेमस व्यक्ति हैं वो, गुप्तेश्वर पांडे साहब, तो उनके बारे में आप याद रखेंगे, वो थे क्या, डीजीपी, ठीक है। तो एक स्टेट के अंतर्गत जो सबसे हाईएस्ट पुलिस हायरार्की में पोस्ट हुआ है वो क्या है, डीजीपी। और अगर यही दिल्ली दिल्ली पुलिस में अगर बात की जाए या फिर जो भी महानगर है उनमें बात की जाए तो वहां पर कमिश्नर ऑफ पुलिस वही होंगे, ठीक है, हाईएस्ट पोस्ट होंगे। अब इन्हीं के बराबर अब एडिशनल डीजीपी हैं या फिर स्पेशल डीजीपी, सुपरिटेंडेंट डीजीपी, इस तरह से जो भी पोस्ट है ये इनके समतुल्य ही है, एक ही चीज है। बस आपको डीजीपी के बारे में याद रखना है कि इन्हें एक अशोक स्तंभ, साथ ही साथ तलवार और डंडा, ये तीनों मिलेगा। और चूंकि इनकी जो आ, इनकी नियुक्ति जो होगी वो ये तो प्रमोट करके ही आएंगे, और प्रमोट भी किससे, सिर्फ और सिर्फ UPSC के, सिर्फ और सिर्फ UPSC यानी कि आईपीएस बनने के बाद ही इनकी प्रमोशन यहाँ तक हो सकती है, क्योंकि इतने लंबे अवधि तक कोई भी अपना सेवा नहीं दे पाते हैं पुलिस बल में। तो जब UPSC के थ्रू आएंगे तभी इन इनकी ये पोस्ट हो पाएगी इनके, ठीक है। तो इनके बारे में याद रखेंगे। ये क्या है, तो ये है डीजीपी, ठीक है, डीजीपी, आप ये बात आप याद रखेंगे, ठीक है। इसके बाद इन्हें भी, इन्हें इन्हें क्या होगा, इनके साथ क्या होगा, एक इन्हें भी एक वैन मिलेगा यानी कि गाड़ी मिलेगा, और इन्हें इनके गाड़ी पर जो झंडा होगा वो चतुर यानी कि आयताकार होगा, रेक्टेंगुलर होगा, ये आप याद रखेंगे, रेक्टेंगुलर होगा और रेक्टेंगुलर होगा, ठीक है। गाड़ी इन्हें भी दिया जाएगा। चलिए और कुछ नहीं बचा है संभवतः। आगे है डायरेक्टर ऑफ इंटेलिजेंस ब्यूरो। अब राज्य से ऊपर उठ करके पूरे देश के लिए, जैसे आप सेना में देखे होंगे कि सेना में, नेवी में हाईएस्ट पोस्ट जनरल सबके होते हैं, तो उसी तरह से जैसे मार्शल हैं उसी प्रकार से ये डायरेक्टर ऑफ इंटेलिजेंस ब्यूरो, ये यानी कि डीआईबी, ये आईपीएस का सर्वोच्च पद है। आईपीएस के द्वारा आप सर्वोच्च अगर आपको रैंक मिल सकती है, अगर सर्वोच्च स्थान आपको मिल सकता है, सीनियर मोस्ट आईपीएस अगर आप होंगे, senior most senior most IPS अगर आप होंगे तो आपको दो साल के लिए बनाया जाएगा, याद रखेंगे डीआईबी, डीआईबी बनाया जाएगा। और यहां आपको अशोक चक्र, एक स्टार और स्टिक, साथ ही साथ तलवार और आईपीएस का टैग, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे। चलिए आज का वीडियो इतना ही, थैंक यू.